दुडग नगर निगम के सभागार में भारती न्याई सहिता विशै पर एक दीवसी कायर शाला कायजन किया गया, इस मौकर पर पुलिस मानी हिशक दूर्ग रेंज द्वारा ने कानुन के विशै पर प्रस्टिक्शन कायर शाला में बताएगा कि फिरित को सबरे पर न्याई एबं कारवाई में पारदर्शिता लाने हेतू नए कानून का निर्मान किया गया है। एक जुलाई से लागू होने वाले नविन कानून को लेकर लगातार दुर्ग पलिस कारशाला का आईजन कर लोगों को जागरू करने का प्रयास कर रही है। दुर्ग निर्मान के सबागार में भी पलिस युभाग के दोरा एक कारशाला का आईजन किया गया जिसमें लागू होने वारे कानून के बारे में जानकार या दुर्ग नेगा है। भारत सरकार द्वारा राजपतर में प्रकाशी तीन नभी नापराधी कानून एक जुलाई दुर्ग पलिस द्वारा विभी ने कायकरम एवं सोशल मीडिया प्रेस इलेक्ट्रोनिक मीडिया के माध्यम से आम नागरी को तक नए कानून के बारे में प्रचार प्रसार किया जा रहा है जिसकी अंतरगत पुलिस मानिरिक्षक दुर्ग रेंज राम गोपाल गर्ग एवं पुलिस अधिक्षक दुर्ग जितेन शुकला के द्वारा नगरपालिक निगम दुर्ग एवं लाइवली हूट कॉलिज सिक्टर 6 भिलाई के सभागरी में एक दिबसी नभीन भारती न्याय सहीता विशे पर कारिशाला एजित की गई इस दोरार पुलिस मानिरिक्षक दुर्ग रेंज राम गोपाल गर्ग ने बताया कि नया कानून पीडित को जल्द से जल्द नियाय दिलाने के लिए बना गया है इस कानून से पीडित के साथ पुलिस अधिवक्ता एवं नयाधिश के लिए भी समय सीमा निर्धारित की गई है वर्तमान में जो कानून लागू है जो सन 1860 में बनाया गया था ये कानून अंग्रेजों के द्वारा अपनी सहलियत के अधार पर बनाया गया था वही नय कानून में महिला संबंदी अपराद की विवेशना महिला अधिकारी ही करेगी साथी संपत्ती जबती सर्च सीज की विडियोग्राफी करना अनिवारे होगा इस कानून के लागू होने से अपरादियों में जल्द एवम निश्चित सजा होने के डर से वे अपराद करने से डरेंगे इस नए कानून में आप कहीं से भी एमेल के माध्यम से FIR दर्स करा सकते हैं परन्तु तीन दिन के भीतर आपको संबंदित थाना पहुँच कर हस्ताक्षर करना अनिवारे होगा इस मौके पर यहां पहुँचे अन्य अधिकारियों ने अपनी बाते रखी नगर निगम के टाउन हॉल में जिसमें के विविन वियागों के अधिकारी करमचारी और साथ में स्वेय स्वेयतास्मूर की महलाईं और गनमाने नागरी गन स्टूल और कॉलेज के बच्चे उपस्तिते तो उनको नए कानूनों में क्या-क्या प्रावदान है जिससे के वो अप्यक्ट होंगे जिससे उनको सुगदा मिलेगी इसके बार में बताया गया इसमें सबसे खासवात यह है कि जो दंड से न्याय की और यह कानून बढ़ रहे हैं तो उसमें विक्टम सेंट्रिक अप्रोच के साथ इन कानूनों को बनाएगा इसमें बिल्कुल जैसे इन कानूनों में बहुत सारी चीजों में समय सिमा निर्दारिक की वही है उसमें सिमा में चाहे वो इन्वेस्टिकेशन कंप्रेट करने का हो चाहे वो जैसे के लिए करस्ता सुनाने को भी बिल्द जो स्टेप्स रहते हैं लाई मिलने के उन में समय सिमा निज़र की गिए इसमें बढ़ाई गई है जैसे के जीरो एफ़ायर का परफदान इसमें कानून में है जिसके माधियम से आप इलेक्रोनिक माधियम से भी आप अपनी एफ़ायर लिखा सकते हैं परन्तु इसमें एक चेक रखा गया है थाके आनवशक उसका दुरूप योग ना हो तो तीन दिन के अंदर स्वेक्ति को जाके थाने में अपने फ़ायर साइन करने इनको नए कानूनों में इसका नहीं दिख रहा है लेकिन एक समानने ता है कि ये साइबर क्राइम जो होता हैं वहीं देख सकें और आपकी एक सुरक्षास में हैं कॉलेज के विद्यारतियों को मैंने इक संदेश दिया था कि जो सोशल मेडिया जो फ्लैट्पॉर्म हैं चाहिए पेस्बूप इंस्टाग्राम हैं इनका उप्योग पॉस्टिव चीजों के लिए करें और उतनी ही ज साब को भी जानकारी भीजी गई है और पूरा लिस्ट उसका जो खसरा नंबर वेगर है उस पर करवाई के लिए तो वहां से जानकारी मिलने के बाद उनके जो रिजिस्टर वेगर हो भी बेन की जाएगी और अगर वो बोर्ड हटा दिया गया है उसको चेक करवाते हैं नय फारुकिक की रिपोर्ट